हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल HP EXAM में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड्स सीनियर साइंटिफिक और technical assistant post code 867, जो एग्ज़ाम 7 मार्च 2021 को यानी कि आज ही के दिन हुआ है। इसके जनरल सेक्शन को इस वीडियो में हम सॉल्व करने जा रहे हैं। उम्मीद है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी, आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो आपको पसंद आया फ्रेंड्स तो इसको आप लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस चैनल को भी और हमारी वीडियो को शेयर भी करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले एक बार मैं, एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये वीडियो ना केवल इस एग्ज़ाम के लिए बल्कि हिमाचल के किसी भी एग्ज़ाम के लिए उतनी ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम जनरली जो जनरल सेक्शन है उसके ऊपर ही फोकस करते हैं और जनरल सेक्शन के क्वेश्चन जो हैं बार-बार रिपीट भी होते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। चलिए, पहला क्वेश्चन जो इस बुकलेट में था वो था the coral reef are specimen of. प्रवाल भित्ति जो है किसका एक नमूना है? सवाना, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का, टेम्परेट फॉरेस्ट का या नन ऑफ दीज। तो जो कोरल रीफ होते हैं ये समुद्र में पाए जाते हैं और समुद्र में पाए जाते हैं तो ये एक मैरीन इकोसिस्टम का हिस्सा है और इनको हम tropical rain forest of sea कहते हैं। तो यहाँ पर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट तो एक ऑप्शन है लेकिन इसमें सी नहीं लगा है, तो इसकी ऑप्शन जो है नन ऑफ दीज रह सकती है, ऑप्शन डी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is cup shaped mouth of volcano. तो ज्वालामुखी का जो सेंटर में जो कप के आकार का शेप होता है वो क्या कहलाता है? सेंटर ऑफ ओरिजिन कहलाता है, एपी सेंटर कहलाता है या क्रेटर कहलाता है या शक शंकु कहलाता है, राख शंकु सॉरी कहलाता है। तो इसका सही आंसर है क्रेटर, इसको हम बोलते हैं ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है what is known as soil free farming. मृदा मुक्त कृषि को क्या कहते हैं? ऐसी कृषि जिसमें मिट्टी का प्रयोग नहीं होता है इसको हम कहते हैं अगर हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं, इंटरल्यूड क्रॉप्स कहते हैं, सेरिकल्चर कहते हैं, इनमें से कुछ भी नहीं कहते हैं। तो जो हाइड्रोपोनिक्स होती हैं, ऑप्शन ए जो यहाँ पर है उसमें बिना मिट्टी के पानी की सहायता से जो है फसलें उगाई जाती हैं, तो इसका सही आंसर हाइड्रोपोनिक्स रहेगा। अगला क्वेश्चन है in which of the following region it rains throughout the year. इस क्षेत्र में पूरा साल बारिश होती है? भूमध्य सागर, विषुवतीय क्षेत्रों में या उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में या टेम्परेट क्षेत्रों में। तो जो इक्वेटोरियल जो होते हैं, इक्वेटोरियल फॉरेस्ट जो है, तो इक्वेटोरियल फॉरेस्ट होते हैं, इक्वेटर जो है वहाँ पर पूरा साल बारिश होती है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, the cause of reduction of forest coverage is.
वन विस्तार का गिरावट का मुख्य कारण क्या है? टूरिज्म और पिलग्रिमेज है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, एग्रीकल्चर है या राइजिंग पॉपुलेशन है। तो जो ऑप्शन डी राइजिंग पॉपुलेशन है, बढ़ती हुई जनसंख्या ही सबका मेन कारण है इसका। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी तो सब कुछ ही बढ़ेगा और जो मांग बढ़ेगी तो वन काटे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, रिंग ऑफ फायर जो है वो कॉमनली कहाँ पाई जाती है? पैसिफिक ओशन में, अटलांटिक ओशन में, इंडियन ओशन में या आर्कटिक ओशन में? तो रिंग ऑफ फायर जो है ये पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर में पाई जाती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सात, the nation separated by McMahon line are. McMahon line जो है किन दो राष्ट्रों को अलग करती है? अफगानिस्तान और पाकिस्तान को, बांग्लादेश और भारत को, चाइना और भारत को या पाकिस्तान और इंडिया को। तो जो मैकमोहन लाइन है वो भारत और चाइना के बीच में है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है the outermost range of Himalaya, Himalaya की सबसे बाहरी श्रृंखला क्या कहलाती है? और ऑप्शंस हैं काली, शिवालिक, देहरादून या कुमायूं। तो शिवालिक की पहाड़ियाँ जो है हिमालय की सबसे बाहरी पहाड़ियाँ हैं, इनको आउटर हिमालय कहते हैं। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी नदी है जो नदी मुख बनाती है? ऑप्शंस थी नर्मदा, कावेरी, कृष्णा या महानदी। तो नर्मदा और ताप्ती जो है दो नदियां हैं जो नदी मुख बनाती हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नर्मदा रहेगा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, भारत की जलवायु कैसी है? इक्वेटोरियल, मानसूनी, मेडिटेरेनियन या फिर कॉन्टिनेंटल। तो इसका सही आंसर है मानसूनी, ऑप्शन बी, भारत की जलवायु जो है मानसूनी है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या ग्यारह है, I R twenty और रत्ना दो मेन वैरायटीज़ हैं, किसकी हैं ये? राइस की हैं, मेज़ की हैं, व्हीट की हैं, मिलेट की हैं। तो ये जो वैरायटीज़ हैं ये राइस यानी कि चावल की जो मुख्य किस्में हैं, ऑप्शन ए सही आंसर है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा जैव आरक्षित जैवमंडल यानी कि largest biosphere reserve of India क्या है? नीलगिरी, नंदा देवी, सुंदरवन या मन्नार की खाड़ी। तो इसका सही आंसर जो है वो है नीलगिरी का रिजर्व जो है बायोस्फीयर जो है वो सबसे बड़ा है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है तेरह, इंदिरा गांधी कैनाल, इंदिरा गांधी जो नहर है उसको कौन सी नदी से वो पानी प्राप्त करती है? तो ऑप्शंस थी सतलुज और ब्यास से, रावी और ब्यास से, सी ऑप्शन रावी और चिनाब से, या फिर इनमें से किसी से भी नहीं। तो इसका सही आंसर है इसको जो पानी मिलता है वो मिलता है सतलुज और ब्यास से, ऑप्शन ए। अगले प्रश्न है प्रश्न संख्या है fourteen which state of India has largest percentage of poor Bharat के किस राज्य में गरीबों का प्रतिशत सबसे अधिक है? ऑप्शंस हैं बिहार, छत्तीसगढ़, उड़ीसा या झारखंड। तो अगर परसेंटेज के हिसाब से अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो गरीब हैं वो हैं छत्तीसगढ़ में, जहाँ पर इसमें 38.1 परसेंट जो हैं पीपल जो हैं वो बिलो पावर्टी लाइन यानी कि बीपीएल को बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, Kolkata port is an example of which type of port? Kolkata का जो पत्तन है वो किस प्रकार का उदाहरण है? नौसेना, ऑयल, रेवराइन या नेचुरल? तो जो कोलकाता का पोर्ट है ये ऑप्शन सी यानी कि तटवर्ती या रेवराइन पोर्ट है। रेवराइन पोर्ट ऐसे होते हैं जो समुद्र में ना होकर समुद्र से अंदर की ओर किसी नदी में पाए जाते हैं, तो कोलकाता पोर्ट ऐसा एक उदाहरण है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixty, the word brown air is used for. भूरी हवा शब्द किसके लिए प्रयोग होता है? इसका ऑप्शन थी एसिडिक स्मोक के लिए, इंडस्ट्रियल स्मोक के लिए, फोटोकेमिकल स्मोक या फिर सल्फर स्मोक। तो इसका सही आंसर जो है ये वर्ड यूज किया जाता है फोटोकेमिकल स्मोक के लिए, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, हड़प्पा कालीन सभ्यता की खोज कब की गई? ऑप्शंस थी 1921, 1922, 1929, 1932 और इसका सही आंसर है इसकी खोज की गई 1921 में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या है 62 और प्रश्न है बौद्ध धर्म के फैलाव के लिए ज़्यादातर प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? ऑप्शंस थी संस्कृत, प्राकृत, पाली या इनमें से कोई भी नहीं। तो जो बौद्ध धर्म था वो फैला था बहुत ज़्यादा क्योंकि उन्होंने भाषा जो यूज़ की थी वो की थी पाली, जो एक आम जन की भाषा थी उसमें, और इजी थी लोगों को समझना। तो इसका सही आंसर सी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, इनमें से किसने शून्य का सिद्धांत यानी कि थ्योरी ऑफ जीरो दी? ऑप्शंस चरक, चाणक्य, आर्यभट्ट या वराहमिहिर। तो इसका सही आंसर है आर्यभट्ट, भारतीय जो थे उन्होंने शून्य के सिद्धांत की प्रतिपादना की थी। अगला प्रश्न है तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध कब लड़ा गया? ऑप्शंस थी 1560, 1565, 1570 या 1575 और इसका सही आंसर है 1565 में ये युद्ध लड़ा गया था, तालीकोटा का युद्ध। अगला प्रश्न है औरंगजेब किसका पुत्र था? ऑप्शंस थी बाबर, हुमायूं, अकबर, शाहजहां। और इस प्रश्न का जो सही आंसर है वह है जो औरंगजेब है वह पुत्र था शाहजहां का, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है नेक्स्ट क्वेश्चन है who is called is prophet of new India नए भारत का पैगंबर किसे कहा गया है? दयानंद सरस्वती को, श्री राम कृष्ण को, राजा राम मोहन रॉय को या स्वामी विवेकानंद को? और इस क्वेश्चन का सही आंसर जो फ्रेंड्स है वो है श्री राम कृष्ण ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है question number sixty seven, Sardar Vallabh Bhai Patel was the leader of. Vallabh Bhai Patel ने इसमें से किसकी अगुवाई की थी? Bhoodan movement, Rowlatt movement, Bardoli Satyagraha या स्वदेशी मूवमेंट। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बारदोली सत्याग्रह का मूवमेंट नेतृत्व किया था और जहाँ से इन्हें सरदार की उपाधि प्राप्त हुई थी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को नागरिक नागरिकत्व के अधिकार का नियमन करने की सत्ता देती है? ऑप्शन सी अनुच्छेद आठ, आर्टिकल नौ, आर्टिकल टेन, आर्टिकल इलेवन। तो आर्टिकल इलेवन जो है वो पार्लियामेंट को ये अधिकार देता है कि वो राइट ऑफ सिटीजनशिप उसको अमेंड कर सके। तो जैसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट था तो इस आर्टिकल के अधीन वो लाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, इनमें से किस रिट जो है, कौन सी रिट जो है वो उसको हम बुलवार्क ऑफ पर्सनल फ्रीडम कहते हैं? Option C mandamus, habeas corpus, quo warranto या फिर सेरेट्रोरी। तो ऑप्शन जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी बंदी प्रत्यक्षीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, in single transferable voting system each member can express its verdict by two options, only one option, one less than the field members members या फिर वोटिंग फॉर ऑल। तो जो सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम होता है उसमें होता है voting for all, option D. Next question, Lok Sabha में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी है? Maximum number of members in Lok Sabha, options 512, 542, 552 या 532। और इस क्वेश्चन का सही आंसर है लोकसभा के जो एमपी है उनकी मैक्सिमम संख्या हो सकती है पाँच सौ बावन, फाइव फिफ्टी टू। अगला क्वेश्चन जो है वो है, अगला क्वेश्चन है question number 76, Dami valley is located in which district of HP? Dami घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? ऑप्शंस ऊना, हमीरपुर, बिलासपुर या फिर कांगड़ा। इस क्वेश्चन का सही आंसर है बिलासपुर, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है Question number seventy seven, Suhi Mela Himachal Pradesh में किस जिले में मनाया जाता है? ऑप्शंस चंबा, मंडी, कुल्लू या सिरमौर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है सूही मेला चंबा में मनाया जाता है और इसमें सिर्फ औरतें और बच्चे ही भाग लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में बीर बिलिंग किस के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शंस थी ice skating, golf course, hang gliding या इनमें से कोई भी नहीं। तो कांगड़ा में स्थित जो बीर बिलिंग है वो फेमस है हैंग ग्लाइडिंग के लिए, option C. Number seventy nine, Spiti is a tributary of which river? Spiti किसकी एक सहायक नदी है? ऑप्शंस थी ब्यास, सतलुज, चिनाब या रावी। तो स्पीति जो है एक सहायक नदी है सतलुज नदी की, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, मानतलाई झील हिमाचल प्रदेश में किस जिले में स्थित है? ऑप्शन थी कुल्लू, सोलन, लाहौल स्पीति और शिमला। तो मानतलाई झील जो है कुल्लू में स्थित है और यहाँ से पार्वती झील जो है ओरिजिनेट करती है। अगला क्वेश्चन है, गोहर, गोहर जो सब डिवीज़न है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शंस थी मंडी, कांगड़ा, ऊना या इनमें से कोई भी नहीं। तो गोहर जो सब डिवीज़न है वो स्थित है मंडी में, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम न्यायिक उपायुक्त कौन थे? First judicial commissioner. Options थी justice J N Banerjee, justice T V R Tatachari, justice H R Thakur या नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर है justice J N Banerjee, option A. Next question, highest mountain pass in HP is Kunzum, Baralacha, Prangla या रोहतांग। तो इसका सही आंसर है प्रांगला, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 84, हिमाचल प्रदेश में सबसे छोटी कृत्रिम झील कौन सी है? ऑप्शंस थी चमेरा, पंडोह, गोविंद सागर या महाराणा प्रताप सागर। तो सबसे छोटी झील है हिमाचल प्रदेश में जो कृत्रिम है वो है पंडोह, जो केवल 14 स्क्वायर किलोमीटर में फैली है। अगला क्वेश्चन है, सुगौली की संधि, ट्रीटी ऑफ सुगौली जो 1815 में हुई वो किसके बीच में हुई? अंग्रेजों और किसके बीच में हुई? गोरखों के बीच में, सिखों के बीच में, मराठों के बीच में या इनमें से किसी के भी नहीं? तो वो संधि हुई थी अंग्रेजों और गोरखों के बीच में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छियासी, बहादुरगढ़ किला हिम बिलासपुर के किस राजा के शासनकाल में, किस राजा का ग्रीष्मकालीन महल था? ऑप्शन थी विजयचंद, वीरचंद, अनंत चंद या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर है विजयचंद, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, तारीख रियासत सिरमौर बुक किसने लिखी?
ऑप्शन थी doctor Y S Parmar, Ranjor Singh, Shanta Kumar या टी एस नेगी। तो ये पुस्तक लिखी थी रणजोर सिंह जी ने, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है N I T is located at which place in H P, Shimla, Dharamshala, Mandi या हमीरपुर? तो एन I T located है हमीरपुर में, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, आंध्रा जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? शिमला, किन्नौर, लाहौल स्पीति या चंबा? तो ये परियोजना स्थित है शिमला में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पहाड़ी भाषा की लिपि क्या है? खरोष्ठी, देवनागरी, टांकरी या इनमें से कोई नहीं। तो पहाड़ी भाषा लिखी जाती है टांकरी लिपि में, option C. Question number 91, who has recently become the India's first uh, female military diplomat? Nikita Singh, Abha Devarkar, Mridula Kosi या फिर अंजलि सिंह। तो इसका सही आंसर जो है वो है अंजलि सिंह, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सौ T twenty international cricket match international match पूरे करने वाला प्रथम भारतीय पुरुष क्रिकेटर कौन बना? और इसका सही आंसर जो है फ्रेंड्स, इसका सही आंसर जो ऑप्शंस थी जो रविंद्र जडेजा, विराट कोहली, रोहित शर्मा या दिनेश कार्तिक। तो इसका सही आंसर है रोहित शर्मा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में इस्लामिक पहनावा अल्लर डॉल पर प्रतिबंध लगाया? ऑप्शन सी भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान या श्रीलंका। इसका सही आंसर है बांग्लादेश, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने प्लास्टिक अपशिष्ट के बदले में भोजन means meal in exchange for plastic waste शुरू किया है? ऑप्शंस तमिलनाडु, उड़ीसा, झारखंड या पश्चिम बंगाल। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी उड़ीसा। अगला प्रश्न है, antonym of auspicious is spicy, unfavourable, conspicuous या फिर कंडेमनेटरी। इसका सही आंसर है अनफेवरेबल। अगला question, one word substitution for one who talks very little is reserved, mute, phlegmatic या फिर स्टोइक। तो जो बहुत कम बोलता है उसके लिए एक वर्ड होता है रेटिसेंट, जो यहाँ पर ऑप्शन में नहीं था, लेकिन यहाँ पर एक ऑप्शन है रिजर्व, ये इसका सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, you should adhere dash your principles upon, on, with या to. You should adhere to your principles, option D इसका सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, नायक का संधि विच्छेद क्या होगा? नाजमा यक, नोजमा अक, नेजमा अक या नय जमा अक। तो इसका सही आंसर होगा नय जमा अक, नायक। शुद्ध शब्द इनमें से क्या है? विशेष जो है अगर हम लिखेंगे तो ऑप्शन सी सही इसका आंसर रहेगा।
और इस वीडियो को फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन है, असुर का पर्यायवाची क्या है? रजनीचर, विपिन, तिमर या पीयूष? तो असुर का पर्यायवाची है रजनीचर, क्योंकि रजनी रात को बोलते हैं तो रात में चलने वाले कौन होते हैं? वो होते हैं असुर। तो इसके सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं समाप्त कर रहे हैं। उम्मीद है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो फ्रेंड्स इसको लाइक करना, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। हम बहुत जल्द मिलेंगे और वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।